नमस्त दोस्तों, मैं सुमन सर्मा, आप सब रिकास भागत करती हूँ, आपके इपने चानल सुमन एजुकेशन हग में आज इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि चैनली प्रैंट से कैसे आप अपने सारे पर्चेस इन्वासिस को PDF format में एक साथ export कर सकते हैं, सब्सक्राइब कीजिए आपको 6 मन्द का या फिर 1 मन्द का पर्चेस इन्वासिस्टर एक्सपोर्ट करना है PDF format में, आपको अपने बॉर्स को देना है, स्रिय को देना है या फिर auditor को देना है तो कैसे आप एक साथ export कर सकते हैं अपने purchase invices को PDF format में ये मैं आपको इस वीडियो में practically and with example करके बताने वाली हूँ तो चलिए वीडियो को start करते हैं और देख लेते हैं कि सारे purchase invices को कैसे आपको PDF format में एक साथ export करना है तो चलिए वीडियो को start करते हैं वीडियो start करने से पहले और आगे बटने से पहले एक छोटी सी request है मेरी आप से भी लोगों से अगर आप first time मेरे चैनल पाया है and new viewer है तो make sure मेरे चैनल को like कर लीजिए share कर लीजिए and subscribe कर लीजिए टैली and accounts related किसी भी type की कोई भी confusion है आप मुझे comments कर सकते हैं definitely उसका solution and reply में आपको दूँगी तो चलिए वीडियो को start करते हैं टैली प्रैम को open कर लेते हैं गेटफिय आप टैली से हम purchase register open करेंगे तो यहीं पर रहते हुए आपको display पे जाना है and display पे जाने की बाद accounts book में हम जाएंगे and यहाँ पे purchase register open कर लेते हैं अब देखिए purchase register open हो चुका है यहाँ पे आपको purchase का month wise data मेल जाता है तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि किस month पे आपने कितना purchase किया है and data को export भी कर सकते हैं तो देखिए यहाँ पे हम export कर लेते हैं suppose किजिए अगर आपको fab month का करना है तो fab पे click किजिए सारे purchase के invices आपको यहाँ पे show हो रहे हैं अब इन सारे invices को आप export करना चाहते हैं तो export करने के लिए simple आपको export पे जाना है उसके बाद others पे आप जाएंगे यहाँ पे देखिए multi voucher इस पे आपको click करना है then आपको configuration करना होगा before exporting file तो सबसे first option आपको यहाँ पे show हो रहा है voucher type तो यहाँ पे voucher type enter press कर लेंगे आप and purchase आपको type कर ले रहा है और उसके बाद देखिए यह आपका जो export है वो regular रहेगा period आप यहाँ से select कर सकते हैं अपने requirement के according तो मैं आपे select कर दी हूँ fab month क्योंकि मुझे fab month का export करना है अपने purchase register को आप यहाँ नीचे आप देखिएंगे file format आपे PDF format आपको select करना है आपे alt ए प्रेस करके save कर लीजिए and send पे आपको click करना है enter press कर दीजिए यह option आपको show होगा आप यह देखिए आपका जो file है वो export हो रहा है तो कुछ time लगता है ज़्यदा time नहीं लगता है hardly 30-40 second में आपका जो file है वो export हो जाता है तो यहाँ देखिए हमारा जो file है वो export हो चुका है PDF format में आप यहाँ पर scroll down करते जाएंगे तो आपको सारे invices one to one show होगे scroll down करके मैं आपको show करती हूँ देखिए मैं scroll down कर रही हूँ आप यहाँ पर invices देखते हैं one to one नीचे आपको drop down में सारे invices show होगे उपर आप देखेंगे तो one oblique 30 यानि कि 30 invices हैं चलिए save as करके हम इसको save कर लेते हैं आप इसे desktop पे भी save कर सकते हैं आप अपने किसी भी location पे इसको save कर सकते हैं जस्ट आपको path mention करना होगा तो यहाँ पर मैं आपको save करके show करती हूँ जैसरे कि मैंने आपे desktop जो है वो path select किया है यहाँ पर जो file का जो name है प्रॉपर या फिर नहीं तो देखिए file जो है वो open हो रही है अब देखिए आपको यहाँ पर show हो रहा है सारे invices आपको show होंगे scroll down करते आप जाएंगे तो जितने भी invices होंगे सारे invices आपको show होंगे तो इस type से आप अपने purchase register को एक मन्त का हो दो मन्त का हो या फिर six मन्त का हो या फिर पूरे year का हो आप इस type से अपने purchase invices को PDF format में export कर सकते हैं description box और check out करना ना भूलिएगा वहाँ tally and accounts related maximum videos के link प्रॉइड कर दूँगी आप उन सारे वीडियो को watch कर सकते हैं आप मेरे चैनल को search भी कर सकते हैं मेरे चैनल का name है suman education hub आपको वहाँ playlist मिल चाएगी आप playlist भी watch कर सकते हैं playlist भी आपके लिए काफी helpful होगा tally and accounts related छोटे से छोटे और बड़े से बड़े हर topic को cover करने की मैंने अपने वीडियोस में कोशिश की है स्टेल कर रही हूँ and in future में भी करती रहोंगी बस आप सभी लोग का साथ and आप सभी लोग का support मुझे चाहिए I wish ये वीडियो आपके लिए helpful रही है अगर helpful रही है तो एक छटा सा काम कर दीशेगा चैनल को like कर दीशेगा share कर दीशेगा and subscribe कर दीशेगा thank you and keep watching my videos